पास्फा भुटो मुझे वितलीं काख दिया जाए पास्फा मुझे वितलीं काख दिया जाए भोटी कपड़ा और मकान ये नारा भी पुराना हुआ जाग पंजाबी जाग तेरी पग नु लग गे दा पग दोएगा कौन जटकी बत्ती जलती जा रही है आम आवाम उसके पीछे चलती जा रही है हकीकत क्या है अफसाने में कितना सच और कितना जूट है जानने के लिए देखते रहें और हमारा साथ देते रहें ये ख़बर एक तक्सरों पासफा भुटो मुझे भी तैलिम का रिम का रही है अबी पेपस पार्टी की कियाधत का दावा है कि सिंध की आवाम के पास पेपस पार्टी का कोई भी मतबादल नहीं है पेपस पार्टी के हकोमत के जानिब से तरीम के शुबे में बेपपना फंडिस अमल करने के बावजूद भी सिंद में प्रैमरी एजूकेशन के फ्रोके लिए कबले जिकत तरकी नदर नहीं आती है हर तरीम एदारे में एक यह आवज आती है तकरीमां ती साड़े तीन सो के लगबग शागिर्द हैं और हमारे स्कूल में मसला यह है कि फरनीचर नहीं है और स्कूल की हालत जो है बहुत खराब एड़े में यह है और बिजली की सोलब नहीं है इसी वज़े से जो हमारे बास बच्चे तालिम नीचे जमीन पे बेटके है साड़े तीन सो में सो के करीब बच्चे ऐसे हैं जिनको किताबे जो है वो मिली है वो भी मुकमल नहीं सांग्ण का तरेखी प्रैमरिय स्कूल पीज़े से सब्धुला शाराषी गड़ंग्डो जहां 300 से जाद बच्चे और बच्चे जेरे तलीम है स्कूल में नाहीं पीने का सावपाने की साहलDINGत है और नाहीं वाश्रोम और नाहीं फनिच्यर और नाहीं बुक्स बच्चे और बच्चे आन जमीन पर बेड़कर पढ़ने पर मजबूर है देखें यह बहुत बढ़ा हमारा यहां पर इसकूल है यह सब्तुला शहीद के नाम पर इसकूल है हमारा मगर यह तालीम पर जो है आजकल उनका जो फोकस है वो कुछ कम नज़रा आ रहा है क्योंकि यहां पर सहूलियात बहुत कम हैं यहां पर शागिर्थ बहुत ज्यादा हैं और उस हिसाब से इसमें फरनीचर भी नहीं है और जायब si बात है अब बेघ्ट are जो किताबे है वो भी बहुत कम ही होती है और जायब से बात है तक्रीन उस जहाँ बात है कोई 50, 60% बच्चों को किताबे मिल चुकी हैं बगि उससे जादा को किताबे नहीं मिली है जूरुतिसमर की है कि अगर सिंद के सियासदान चाहते हैं कि सिंद के बच्चे और बच्चियां पड़ी लिखी हो उतरा की करें तो इसको तमाम बनादी सोलतें फराम करना होंगी और अगर सिर्फ सियासद ही करनी है तो फिर यहीं सिंद पड़ा लिखा रहेगा कामरा टीम के साथ इश्वाक सुलरी सांगर